सत्संग के फूल इस प्रवचन माला के प्रथम भाग को प्रारंभ करते हैं। पूज्य स्वामी रामसुखदास जी कहते हैं, सत्ता मात्र का ध्यान बड़ा सुगम है। सन्मात्रम सुगमम निर्णाम। परमात्मा है, यह जरूरी है। परमात्मा कैसा है, यह जरूरी नहीं है। यह कह सकते हैं कि वह संपूर्ण देश, काल, वस्तु, व्यक्ति आदि में परिपूर्ण है। जैसे हम जानते हैं कि हम श्री राम धाम अर्थात कहीं भी किसी भी एक स्थान में हैं, ऐसे ही मान लें कि हम हर समय परमात्मा में हैं। अपने अभाव का अनुभव कभी किसी को नहीं होता। जैसे मैं हूं ऐसे परमात्मा हैं। इस प्रकार सत्ता मात्र का ध्यान बड़ा ऊंचा ध्यान है। यह वृत्ति का ध्यान नहीं है, अपितु स्वीकृति का ध्यान है। चिंतन मिट जाता है पर स्वीकृति नहीं मिटती। भूलने पर भी स्वीकृति नहीं मिटती। यह विश्वास हो कि भगवान मेरे हैं, जैसे मां मेरी है, यह विश्वास है। भगवान सबसे बड़ी मां हैं। वे मां भी हैं, पिता भी हैं, पितामह भी हैं। वे हमारे हैं, ऐसा मानने में बहुत आनंद है। शरीर निरंतर जा रहा है, मृत्यु नजदीक आ रही है। अतः अपना समय उसी काम में लगाना चाहिए जिसे हम ही कर सकते हैं, दूसरे नहीं कर सकते। अपना कल्याण हम ही कर सकते हैं, संसार के काम तो दूसरे भी कर लेंगे। संसार की सेवा करनी है और भगवान से प्रेम करना है। भगवान मेरे हैं, यह बहुत मार्मिक बात है। प्रेम अपनेपन से होता है, अतः केवल भगवान को ही अपना मान लें। शरीर अपना और अपने लिए है ही नहीं। परमात्मा प्राप्ति बहुत सुगम है। द्वंद्व ही बंधन करने वाला है। अब द्वंद्व रहित कैसे हूं? सुख दुख, अनुकूलता प्रतिकूलता, राग द्वेष, ठीक बेठीक कोई भी रहने वाला नहीं है। सबका अभाव हो रहा है। सृष्टि मात्र अभाव में जा रही है। उसमें क्या ठीक क्या बेठीक।
मिटने वाले में लगाव कैसे होगा? जो रहने वाला नहीं है उससे क्या राग करें, क्या द्वेष करें, क्या राजी हों, क्या नाराज हों। संसार का वियोग ही नित्य है, संयोग नित्य नहीं है। संयोग को कोई रख सकता ही नहीं। जिसका वियोग होता है उसके संयोग की इच्छा छोड़ दो। कोई भी ऐसा क्षण नहीं है जिसमें संयोग टिकता हो, वियोग न होता हो। केवल मृत्यु ही मृत्यु है, जीना तो है ही नहीं। जीना चाहते हैं तो मरने पर रोना पड़ेगा, जीना चाहते ही नहीं तो फिर रोना क्यों पड़ेगा? केवल संयोग की इच्छा का त्याग करना है। रखना चाहते हैं पर रहता नहीं, तभी तो दुख होता है। मुक्ति कठिन नहीं है, बंधन कठिन है। हम यहां रहने वाले नहीं हैं, हम यहां आए हैं और यहां से जाना है। हम यहां पशु पक्षियों की तरह अपने कर्मों का फल भोगने के लिए ही नहीं हैं, प्रत्युत अपना उद्धार करने के लिए आए हैं। परमात्मा है, संसार नहीं है। जो पहले नहीं था बाद में भी नहीं रहेगा, वह वर्तमान में भी नहीं है। सब वस्तुएं नहीं में जा रही हैं। संसार का नहीं पना ही सिद्ध होता है। साधक का काम है नहीं का त्याग कर देना और है में स्थित होना। त्याग तो स्वतः हो रहा है, यह बना रहे इस इच्छा का त्याग करना है। नहीं स्वाभाविक नहीं है, है स्वाभाविक है। सत तो अनुभव रूप ही है, अनुभव तो असत का ही होता है, सत का नहीं। आप नहीं के द्वारा है को देखना चाहते हैं, यह गलती है। मन लगने का सबसे बढ़िया उपाय है उपेक्षा, उदासीनता। न विरोध करें, न समर्थन करें। एकाग्रता करना चाहोगे तो मन एकाग्र नहीं होगा। पहले परमात्मा का लक्ष्य करके फिर लक्ष्य को भी छोड़ दो, नहीं तो त्रिपुटी आ जाएगी। परमात्मा कैसा ही हो वह अपना है, संसार कैसा ही हो उसको छोड़ना है। जिसको छोड़ना हो उस पर विचार क्या करें, जिसको ग्रहण करना हो उस पर भी विचार क्या करें। मां कैसी ही हो हमारी ही तो है।
भगवान ने बड़ी कृपा करके मनुष्य शरीर दिया है कि यह जीव सदा के लिए सुखी हो जाए। भोग और संग्रह के लिए मनुष्य शरीर नहीं दिया है। मनुष्य शरीर में ही दूसरों की सेवा हो सकती है। मनुष्य भगवान की भी सेवा कर सकता है। भाव के भूखे हैं भगवान। यह भाव मनुष्य से ही मिल सकता है। मनुष्य भगवान की भी भूख मिटा सकता है। उद्धार के लिए खास बात है मैंपन बदलना। मैं साधक हूं तो साधन से विरुद्ध काम कैसे कर सकता हूं? दूसरों की तरफ देखने वाला कभी कर्तव्यनिष्ठ हो ही नहीं सकता। दूसरे का कर्तव्य देखना अकर्तव्य है, अनधिकार चेष्टा है। साधन करना कोई काम धंधा नहीं है जिसमें छुट्टी होती है। यह तो जीवन है, श्वास की तरह। इसलिए गीता में आया है, तस्मात् सर्वेषु कालेषु माम अनुस्मर युध्य च। परमात्मा हैं और वे अपने हैं, उनको छोड़कर शरीर को मुख्य मानना गलती है। भगवान के अंश को तो भगवान में ही स्थित होना चाहिए, पर इसने प्रकृति के अंश को पकड़ लिया। ममैवांशो जीवलोके जीवभूतः सनातनः मनः षष्ठानि इंद्रियाणि प्रकृतिस्थानि कर्षति। इस संसार में जीव बना हुआ आत्मा स्वयं मेरा ही सनातन अंश है, परंतु वह प्रकृति में स्थित मन और पांचों इंद्रियों को आकर्षित करता है, अपना मान लेता है। प्रकृति का अंश तो प्रकृति में ही स्थित है। प्रकृति स्थानी भूतानि। भगवान आपको निरंतर बुला रहे हैं, इसलिए आप कहीं भी टिक नहीं सकते। आप जिस वस्तु, परिस्थिति, अवस्था आदि को पकड़ते हैं वह छूट ही जाती है। आप आज हृदय से साथी और सामान को छोड़ दो तो आज ही भगवान की प्राप्ति हो जाएगी। वास्तव में प्राप्ति तो है ही, भगवान में भी यह ताकत नहीं है कि आपको अपने से अलग कर दें। वह है ही, मैं के कारण हूं हुआ है। अहम ब्रह्मास्मि वृत्ति है, उपासना है, तत्व नहीं है। सोहमस्मि इति वृत्ति अखंडा। वृत्ति को विषय रूपी वायु बुझा सकती है। अंचल वात बुझा वहीं दीपा, तब ही दीप विज्ञान बुझावी। तत्व स्वयं को विषय रूपी वायु नहीं बुझा सकती।
गीता में शरणागति की बात मुख्य है। शरणागति को सर्वगुह्यतम कहा है। जीव परमात्मा का अंश है, इसलिए उसके लिए परमात्मा की शरण में जाना बहुत सीधी सरल बात है। जैसे बालक का अपनी मां की गोद में जाना, शरण में जाने का काम जीव का है और सब पापों से मुक्त करने का काम भगवान का है। श्रीमद् भगवद गीता में भगवान कहते हैं, सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकं शरणं व्रज अहं त्वा सर्व पापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुचः। भगवान ने तो हमें शरण में ले रखा है, केवल हमें संसार की शरण नहीं रखनी है। शरणागत आरंभ में ही मुक्त हो जाता है। शरणागत सिद्ध होकर साधक होता है, ज्ञान मार्गी साधक होकर सिद्ध होता है। साधन शरीर निरपेक्ष होता है, कारण कि साधन में स्वयं की जरूरत है, शरीर की नहीं। ध्येय परमात्मा का होने पर भी जड़ शरीर का सहारा लेना गलती है। समाधि तक जड़ शरीर का सहारा है, सबसे ऊंचा सहारा परमात्मा का है। उद्योग तो करो, पर उद्योग का सहारा मत लो। माम आश्रित्य यतन्तिये, और का सहारा न ले, केवल भगवान का सहारा लें, तब काम होगा। पारमार्थिक मार्ग पर चलने के लिए विवेक की बड़ी आवश्यकता है। गीता का आरंभ भी विवेक से हुआ है। जीने की इच्छा और मरने का भय अविवेकी में ही होता है, विवेकी में नहीं। जो चिंता करते हैं वे भी अविवेकी हैं। ऐसा होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए, यह इच्छा कहलाती है। प्राण शक्ति नष्ट होने पर भी इच्छा शक्ति रहती है, तभी आगे जन्म होता है। इच्छा शक्ति न रहे तो दोबारा जन्म नहीं होता। मरने वाला तो मरेगा ही और न मरने वाला नहीं मरेगा। गंगा जी के प्रवाह को रोकना भी मूर्खता है और प्रवाह को धक्का देना भी मूर्खता है। अपने अपने कर्तव्य कर्मों के द्वारा भगवान का पूजन करना चाहिए। स्वे स्वे कर्मण्यभिरतः संसिद्धिं लभते नरः स्वकर्मणा तमभ्यर्च्य सिद्धिं विन्दति मानवः।
परमात्मा का पूजन करने से संसार में सबका पूजन हो जाता है। श्रीमद् भागवत महापुराण में आया है, जिस प्रकार वृक्ष की जड़ सींचने से उसके तने, शाखाएँ, उपशाखाएँ आदि सभी का पोषण हो जाता है, और जैसे भोजन द्वारा प्राणों को तृप्त करने से सभी इंद्रियाँ पुष्ट हो जाती हैं, उसी प्रकार भगवान की पूजा ही सबकी पूजा है। कारण यह है कि परमात्मा संपूर्ण प्राणियों के सनातन तथा अव्यय बीज हैं। बीजम माम सर्वभूतानां विद्धि पार्थ सनातनम। बीजम अव्ययम अहम। आत्मज्ञान न हो तो पढ़े लिखे और अनपढ़ दोनों मनुष्य समान हैं। सभी आश्रमों का लक्ष्य परमात्मा प्राप्ति ही है। ब्रह्मचर्य आश्रम सभी आश्रमों की नींव है। मकान दिखाई देता है पर नींव नहीं दिखती। अच्छे अच्छे महात्माओं की नींव दिखाई नहीं देती, छिपी रहती है। हम यहाँ आए हैं और जाने वाले हैं, यह जागृति हर समय रहनी चाहिए। ऐसा भाव रहने से दुर्गुण दुराचार नहीं होंगे, अन्याय नहीं होगा। स्थायी रहने का भाव ही अनर्थ करता है। जाने के समय का कोई पता नहीं है, रहने का तो भरोसा नहीं और जाने की तैयारी नहीं। यही बड़ी गलती की। जो भी दिखाई दे उसमें परमात्मा है। यह सबसे सुगम ध्यान है। मेरे को सुख मिल जाए, यही पाप की जड़ है। भोगों और रुपयों में लगे हुए मनुष्य परमात्मा प्राप्ति का विचार भी नहीं कर सकते। ब्रह्मचर्य आश्रम अपनी संस्कृति की रक्षा करने वाली चीज है। काम से अधिक समय हो और खर्चे से अधिक पैसे हों तो ऐसे मनुष्य का उद्धार होना कठिन है। विद्या प्राप्त करने का बढ़िया उपाय है गुरु की आज्ञा का पालन करना। मनुष्य शरीर मलमूत्र पैदा करने की फैक्ट्री है, परंतु इसमें एक गुण है कि जीव अपना उद्धार कर सकता है। यह गुण देवताओं में भी नहीं है, जबकि देवताओं का शरीर दिव्य होता है। उनको मनुष्य शरीर से दुर्गंधी आती है। गाय का शरीर बहुत पवित्र है, उसका गोबर गोमूत्र भी पवित्र है, पर उसमें भी कल्याण नहीं होता।
जो जिस वस्तु का दुरुपयोग करता है उसे वह वस्तु पुनः नहीं मिलेगी। सदुपयोग करने से पुनः वह वस्तु मिलती है। यदि कोई मनुष्य शरीर का दुरुपयोग करेगा तो उसे मनुष्य शरीर नहीं मिलेगा। मनुष्य शरीर दुरुपयोग करने के लिए नहीं मिला है। वास्तव में अच्छाई सब भगवान की है, बुराई हम लोगों की है। जैसे पानी नल में दिखाई देता है पर वह वहां से नहीं आता, टंकी से आता है। ऐसे ही अच्छी बात भगवान की कृपा से आती है। बीज को उबाल दिया जाए या भून दिया जाए तो फिर बीज से कुछ पैदा नहीं होता। ऐसे ही मदिरा धर्म के अंकुर को जला देती है। मदिरा पीने वाला तत्व चिंतन नहीं कर सकता। मनुष्य शरीर मिल गया इसलिए इसकी दुर्लभता का पता नहीं लगता। अपना समय निरर्थक मत जाने दें। भगवान से प्रार्थना करो कि हे नाथ, मैं आपको भूलूं नहीं, मेरे द्वारा किसी की सेवा बन जाए, यह भाव रखो। जितनी सेवा आप कर सकते हैं वही आपकी पूरी सेवा है और उतनी ही आशा दुनिया आपसे रखती है। जितना आप सुगमता से कर सको उतना उपकार करो और भगवान को याद करो। भगवान याद करने मात्र से प्रसन्न हो जाते हैं। अच्युतः स्मृति मात्रेण। भाव सबके हित का रखो और याद भगवान को करो। अपनी शक्ति का सदुपयोग करो तो मुक्ति हो जाएगी। अपने कर्मों से भगवान का पूजन करो। स्वकर्मणा तमभ्यर्च्य। यह नियम है कि असमर्थ मनुष्य ही दूसरे को असमर्थ बनाता है, कमजोर दूसरे को कमजोर बनाता है, समर्थ दूसरे को भी समर्थ बना देता है। समय, समझ, सामग्री और सामर्थ्य ये मिली हुई और छूटने वाली चीजें हैं। इनको यदि भगवान के अर्पण कर दें तो भगवान की प्राप्ति हो जाएगी। इनको भगवान के अर्पण करना भक्ति योग है, प्रकृति के अर्पण करना ज्ञान योग है, संसार के अर्पण करना कर्म योग है। अपने अर्पण कर दें तो यह जन्म मरण योग हो गया। जिसकी चीज है उसको दे दो तो मुक्ति हो जाएगी। मानव शरीर लेने के लिए नहीं है, देने के लिए है। हम पर सभी प्राणियों का ऋण है, क्योंकि सभी से हमारा उपकार होता है, इसलिए सबकी सेवा करो।
मानव शरीर भगवान की कृपा से मिलता है। चौरासी लाख योनियों में भटकते हुए जीव को भगवान बीच में ही कृपा करके मानव शरीर देते हैं, यह अवकाश देते हैं। यह शरीर देवताओं के लिए भी दुर्लभ है। शंकराचार्य जी लिखते हैं, भगवत कृपा ही जिनकी प्राप्ति का कारण है, वे मनुष्यत्व, मुमुक्षत्व और महापुरुषों का संग, ये तीनों ही दुर्लभ हैं। बिना हेतु प्राणी मात्र का हित करने वाले दो ही हैं, भगवान और उनके भक्त। भगवान की वाणी गीता है, भक्त की वाणी रामायण है। शिक्षा दो प्रकार से दी जाती है, कहकर और करके। गीता में कहकर शिक्षा दी गई है और रामायण में करके शिक्षा दी गई है। भगवान ने बड़ी कृपा की जो हमारा इस समय में जन्म हो गया और हमें उनकी भक्ति करने को मिली। प्रत्येक परिस्थिति में भगवान की कृपा है। अनुकूल परिस्थिति में भी दया है, प्रतिकूल परिस्थिति में भी दया है। मां लड्डू सब बालकों को देती है, पर थप्पड़ अपने बालक को ही लगाती है। अपनेपन में जो प्यार है वह लड्डू में नहीं है। भगवान की कृपा की तरफ देखते रहें। दुख आने पर पुराने पापों का नाश होता है और नया विकास होता है। भगवान की कृपा को देखो, सुख दुख को मत देखो। माता कुंती ने विपत्ति का वरदान मांगा था। परिस्थिति को मत देखो, उसे भेजने वाले दाता को देखो। संसार का वियोग नित्य है और भगवान का योग नित्य है। सर्वसमर्थ भगवान में यह ताकत नहीं कि वे खुद ही जीव से अलग हो जाएं। श्रीमद् भगवद गीता में वासुदेव सर्वम को सबसे ऊंचा ज्ञान बताया गया है। आप देखोगे तो दिखाई देने लग जाएगा, पहले भी भगवान थे, बाद में भी भगवान रहेंगे और बीच में भी भगवान ही हैं। ऐसा मान लो तो फिर कहाँ बंधन है। संसार से सुख लेने वाला कभी दुख से बच सकता ही नहीं। दूसरों को सुख देने वाले, सेवा करने वाले के पास दुख फटक सकता ही नहीं। साधना का, सत्संग का यह भाग संपूर्णता को प्राप्त होता है। शेष अगले अंक में।